Hello viewers and listeners, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel KV CLASSES पर। तो मैं साक्षी शर्मा आज आप लोगों के लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ उसमें हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं ये जो कोरोना वायरस फैला हुआ है ये चाइना में किस तरीके से फैला है, क्या वजह रही है कि ये जो कोरोना वायरस है ये किस तरीके से दुनिया में फैल रहा है, किस तरीके से कोहराम मचा रहा है। साथ ही साथ वो डॉक्टर कौन है जिसने कि कोरोना वायरस से संबंधित जानकारी के बारे में लोगों को बताया था, लोगों को अवगत कराया था, उस डॉक्टर का बाद में क्या हुआ। साथ ही साथ इस वायरस से रिलेटेड जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं वो क्या-क्या हैं, आप कैसे अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं, गवर्नमेंट क्या कर रही है, उस सभी को हम आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, कोरोना वायरस से रिलेटेड एक वीडियो हम पहले भी आपके लिए लेकर आए थे। आपने अगर अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे KV CLASSES के यूट्यूब चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए हमारी आज की वीडियो को शुरू करते हैं। कोरोना वायरस, ये जो वायरस है कोरोना वायरस, इसको लेकर पिछले दो महीने से पूरी दुनिया में बहुत बुरी तरीके से हाहाकार मचा हुआ है। ईरान से लेकर इटली तक, इंग्लैंड से लेकर अमेरिका तक, और अब तो भारत में भी क्या इसकी हालत हो रही है इस वजह से वो भी आप लोग देख चुके हैं कि भारत में भी कोरोना जो है वो दाखिल हो चुका है। चीन से निकले इस वायरस का जिस तरीके से अब तक कोई इलाज नहीं मिला है, उसी तरह इस वायरस को भी रहस्य में तरीके से सुलझाया नहीं जा सका। लिहाजा इस वायरस की तह तक पहुंचना जो है वो बेहद ज़रूरी है। ये जानना बेहद ज़रूरी है कि कोरोना कब, कैसे, क्यों और कहां से आया है। ये जो वायरस है कोरोना वायरस, दुनिया में कोरोना वायरस का कहर किस तरीके से फैल रहा है ये आप लोग जानते ही हैं। इस वायरस से न जाने अब तक कितने लोगों की मौत हो चुकी है। भारत में भी कोरोना का कहर जो है वो थमने का नाम बिल्कुल नहीं ले रहा है। भारत में अभी तक कोरोना के जो केसेस हैं, जो मामले हैं, वो सामने आ रहे हैं। अभी भी गवर्नमेंट जो है अपने लेवल पर पूरी तरीके से तैयारी कर रही है कि किस तरीके से इस वायरस की जो चेन है उसको तोड़ा जाए। बात करें अगर हम ये जो वायरस है इसके बारे में किस तरीके से पता चला था, ये कैसे फैला है, तो बात करते हैं हम अगर institute of virology national biosafety lab जो कि चीन में वुहान में है, तो चीन की वुहान लैब में इबोला जो कि काफ़ी पहले ये वायरस आ चुके थे, इबोला, निपाह, सार्स और दूसरे घातक जो वायरस हैं उन पर रिसर्च कर रहे वैज्ञानिक अपने माइक्रोस्कोप में एक अजीब सा वायरस जो है वो नोटिस करते हैं। मेडिकल हिस्ट्री में ऐसा वायरस उन्होंने पहले कभी नहीं देखा था। इसकी जो जेनेटिक है वो सीक्वेंस को गौर से देखने पर पता चल रहा था कि ये जो चमगादड़ यानी कि बैट जो होता है उसके करीबी हो सकते हैं। साइंटिस्ट जो थे वो इस चीज़ को लेकर हैरान थे क्योंकि इस वायरस में वो जो सोर्स वायरस जो कि कोरोना वायरस की ही फैमिली का एक पार्ट है, उसके जिससे कि पहले भी काफ़ी लोगों की मृत्यु हो चुकी थी, ये जो सोर्स वायरस था उसके साथ इसकी जो कैपेबिलिटी थी उसको देख पा रहे थे, जिसने कि 2002 और 2000 चीन में 2002 और 3 में चीन में महामारी ला दी थी और दुनिया भर में 700 से ज़्यादा लोग उसके शिकार हो गए थे। उस वक्त भी ये बताया गया था कि सोर्स जो है वायरस वो छूने और संक्रमित व्यक्ति के छींकने या खांसने से फैलता है, लेकिन तब चीन इस वायरस को छुपा ले गया था। बात करते हैं हम ये जो कोरोना वायरस है इसका जो दिसंबर का पहला हफ्ता था यानी कि 2019 वुहान चीन में क्या घटना घटी हुई थी। तो दिसंबर की शुरुआती हफ्ते में वुहान की सी फूड मार्केट के इर्द गिर्द रहने वाले कई लोग जो थे वो फीवर से उनको प्रॉब्लम हो रही थी। तो इन्हीं के टेस्ट के लिए सैंपल लैब में जो उनके टेस्ट थे वो भेजे गए, जिसके बाद ये सैंपल जो हैं वो Wuhan Institute of Virology National Biosafety Lab के पास पहुंचे। वहाँ की जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने माइक्रोस्कोप के जरिए इसको देखा, जो उन्हें दिख रहा था वो आने वाले जानलेवा ग्लोबल खतरे का एक संकेत था और ये खतरा किस हद तक बढ़ा हुआ है ये आप लोग भी देख सकते हैं। मगर चीनी अधिकारियों ने और वहाँ के जो डॉक्टर हैं और उन साइंटिस्ट ने बदनामी और अफरा तफरी का माहौल ना बने इससे बचने के लिए इसको खामोश करा दिया। अब बात करते हैं दिसंबर में जो लास्ट जो वीक आया 2019 में, तो चीन के जो डॉक्टर हैं डॉक्टर ली वेनलियांग, उनके अस्पताल में स्थानीय सी फूड मार्केट से करीब सात मरीज जो थे वो पहुंचे। ये वही डॉक्टर ली वेनलियांग हैं जिन्होंने दुनिया को पहली बार इस जानलेवा वायरस से आगाह कराया था। बहरहाल इन मरीजों के लक्षण देखकर डॉक्टर ली को समझ में आ गया कि ये सभी के सभी किसी अनजान घातक वायरस के शिकार हो गए हैं। उन्होंने फौरन इस बीमारी के बारे में दूसरों डॉक्टर को अलर्ट किया और इस वायरस के बारे में अपनी रिपोर्ट दी। इतना ही नहीं, इस बारे में उन्होंने we chat app पर अपने मेडिकल कॉलेज के एलुमनी ग्रुप में भी जानकारी दी और सबको अपने जानकारों, दोस्तों और रिश्तेदारों को इसके बारे में आगाह कराया। लेकिन कुछ ही घंटों में उनके जो मैसेज थे उनका स्क्रीनशॉट वायरल होने लगा। अब बात करते हैं हम जनवरी का पहला हफ्ता यानी कि 2020 का। ये आप लोग जानते ही हैं जनवरी में न्यू ईयर मनाया जाता है, तो नए साल के जश्न में दुनिया और चीन इस कदर डूबे थे और ठीक उन्हीं की नाक के नीचे ये वायरस जो था ये लगातार फैलता जा रहा था। सात से चौदह, फिर चौदह से इक्कीस, इक्कीस से बयालीस, बयालीस से चौवासी और ये जो तादाद थी वो हज़ारों तक पहुंच गई। मगर चीन इस पर रोकथाम के बजाय इस जानलेवा बीमारी को दुनिया से छिपाने में ही लगा रहा। यहीं पर चीन ने सबसे बड़ी गलती कर दी। बात करते हैं अगर हम 25 जनवरी की, तो 25 जनवरी 2020 को Institute of Virology National Biosafety Lab जो कि चीन में है, नए साल के बाद अब जो चीनी नया साल आया उसमें अफरा तफरी से बचने के लिए चीन ने इस जानलेवा वायरस की खबर को सामने तो नहीं आने दिया, मगर अंदर ही अंदर वुहान के Institute of Virology National Biosafety Lab में इसकी जांच चलने लगी। यूं भी इस लैब में पिछले कई सालों से चमगादड़ों से फैलने वाली बीमारियों पर रिसर्च चल रही थी। ये रिसर्च जो थी इसलिए थी क्योंकि न सिर्फ वुहान और आसपास के इलाकों में चमगादड़ों की तादाद ज़्यादा है, बल्कि यहाँ चमगादड़ और दूसरे तमाम जानवरों का मांस खाने और सूप पीने का चलन भी ज़ोरों पर था।
चीन के जो लोग हैं वो चमगादड़ का सूप, लोग जानवरों का मांस और पता नहीं क्या क्या खाते हैं। इसी के कारण अभी चलते हुए साथ में ये कोरोना वायरस के चलते चलते एक हंता वायरस जो है वो और जुड़ गया है। तब तक की जो जांच की गई उसमें ये तो साफ हो रहा था कि हो ना हो ये जानलेवा वायरस जो है इन्हीं चमगादड़ों से ही फैला है। Chinese Centre for Disease Control and Prevention की स्टडी के डेटा भी इसी तरफ इशारा कर ही रहे थे। अब आई बात आती है फरवरी के पहले हफ्ते की। तो फरवरी का जो पहला हफ्ता है 2020 में डॉक्टर ली वेनलियांग इसी बीच लगातार अपने डॉक्टर साथियों और लोगों को इस वायरस के बारे में आगाह करा रहे थे, बल्कि जो इससे इन्फेक्टेड लोग थे उनको आइसोलेशन वार्ड में रखकर अपने तौर पर इलाज भी कर रहे थे। इसी बीच ये खबरें चीन से निकलकर दुनिया तक पहुंचने लगी। चीन ने अभी तक मान लिया कि उनके मुल्क को कोरोना नाम की एक महामारी ने जकड़ दिया है। वहीं दूसरी तरफ चीनी सरकार ने चौंतीस साल के जो डॉक्टर हैं ली के वायरल हो चुके कोरोना वायरस से आगाह करने वाले मैसेज का संज्ञान लेते हुए नोटिस भेजकर जवाब मांगा, मगर डॉक्टर ली की परेशानियां यहीं पर ख़त्म नहीं हुई। इसके फ़ौरन बाद उन पर ये अफवाह फैलाने का आरोप लगा दिया कि उन्होंने इस वायरस से रिलेटेड जो है वो झूठी खबरें फैलाई हैं और लिखित में उनसे माफ़ी मांगने के लिए बोलना पड़ा, जिसके कारण डॉक्टर को माफ़ी मांगनी पड़ी रिटर्न में। इसी बीच वुहान और आसपास के इलाकों के साथ साथ पूरा चीन इस जानलेवा वायरस की चपेट में आ चुका था और उससे होने वाली मौत का जो आंकड़ा था वो लगातार बढ़ रहा था, रुकने का नाम नहीं ले रहा था। बात करते हैं अब अगर हम सात फरवरी की, तो अचानक खबर आई कि कोरोना वायरस के बारे में सबसे पहले जानकारी देने वाले जो डॉक्टर हैं ली, उनकी मौत हो गई है। बताया गया कि डॉक्टर ली जो हैं वो बारह जनवरी से अस्पताल में भर्ती थे और तीस जनवरी को पता चला कि वो कोरोना वायरस की चपेट में आ चुके हैं। चीन ने कहा कि उन्हें बचाने की कोशिश हुई लेकिन बचाया नहीं जा सका। वुहान सेंट्रल हॉस्पिटल ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि डॉक्टर ली की मौत सात फरवरी की रात करीब दो बजकर अट्ठावन मिनट पर हुई। बताया गया कि उन्हें कफ और बुखार था। हालांकि वहाँ की जो गवर्नमेंट है उनके गुटों का ये मानना था कि चीन ने इस महामारी का खुलासा करने की उन्हें सजा दी है। उसके बाद फिर बात आती है मरीजों को मारने की अर्जी। तो ये खबर इसलिए भी हावी हुई क्योंकि शुरुआत में चीन के बीस हज़ार कोरोना पीड़ितों को मार देने के लिए सुप्रीम कोर्ट पीपल्स कोर्ट में अर्जी देने वाली खबर भी आई थी, मगर ये दोनों खबरें कंफर्म नहीं हो सकी। लेकिन चीन में जो कंफर्म हुआ वो था दुनिया को अब तक का सबसे जानलेवा वायरस के सामने आने का सच, जो है कोरोना वायरस, जो अब तक देखते देखते हज़ारों लाखों लोगों को अपनी चपेट में लेकर बेमौत मार चुका था। तो ये था कोरोना वायरस से रिलेटेड जो जानकारी, ये किस तरीके से फैला और कौन से वो डॉक्टर थे जिन्होंने कोरोना वायरस से रिलेटेड जो जानकारी थी वो दुनिया को बताई और बाद में उन डॉक्टर की मौत हो गई। ये अभी तक रहस्य बना हुआ है कि जो वो डॉक्टर हैं उनकी जो मृत्यु हुई है वो कोरोना वायरस के चलते हुई है या फिर चीन की सरकार ने उन्हें इस जानकारी को दुनिया में फैलाया, उन्होंने इसकी उन्हें सज़ा दी है, ये अभी तक सवाल बना हुआ है। बात करते हैं अगर हम आगे की कोरोना वायरस से रिलेटेड जो हमारी जानकारी है उनके बारे में हम बात कर लेते हैं।
मूलभूत जानकारी। covid 19 एक संक्रमण है जो सीधे अथवा संक्रमित व्यक्ति या वस्तु के संपर्क में आने से फैलता है। कोरोना वायरस जो है इसको covid 19 के नाम से भी जाना जाता है। covid 19 यानी कि कोरोना वायरस डिजीज़ 19 इसको इसलिए बोला गया है क्योंकि ये 2019 में ही चीन के वुहान शहर में इसने वायरस ने अपना पहला कदम रखा था, तो इसे इसलिए ही covid 19 के नाम से जाना जाता है। ये जो वायरस है ये सीधे संक्रमित व्यक्ति या वस्तु के संपर्क में आने से फैलता है। ये वायरस जो है किसी मतलब जानवर को छूने की वजह से इस तरीके से ये वायरस नहीं फैलता है। कोई इंसान अगर कोरोना वायरस से संक्रमित है और दूसरा व्यक्ति जो है वो उसके संपर्क में आ जाए या वस्तु के संपर्क में आ जाए तो वह भी कोरोना वायरस से संक्रमित हो जाएगा। यह संक्रमण ऊपरी सांस श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है, जैसे नाक, गला, फेफड़े आदि। कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति जो होगा वह सबसे पहले उसके नाक, गला, फेफड़े आदि को संक्रमित करेगा और धीरे धीरे जैसे जैसे ये वायरस बढ़ता जाएगा उसके शरीर में उसकी प्रॉब्लम्स जो होंगी वो बढ़ती जाएंगी और लास्ट में क्या होगा, उसके फेफड़े में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाएगी और वह व्यक्ति प्रॉपर तरीके से सांस भी नहीं ले पाएगा। कोरोना वायरस एक नवीन संक्रामक है जिसे नोवेल कोरोना वायरस का नाम दिया गया। यह संक्रामक वायरस प्रथम बार वुहान, चीन में दिसंबर 2019 में पहचाना गया था। ये जो वायरस है ये न्यू इन्वेंटेड वायरस है। इसका जो फैमिली ग्रुप है वो पुराना है, जिसमें कि एक सोर्स वायरस जो था पहले पाया गया था चीन में ही, लेकिन ये वायरस जो है जिसको कि नोवेल कोरोना वायरस के नाम से जाना जाता है, ये प्रथम बार वुहान चीन में 2019 में पहचाना गया था। बात करें अगर हम ये वायरस कितना घातक है तो कोरोना वायरस जो है ये उच्च संक्रामकता परंतु निम्न घातक है। covid 19 की घातकता दर कितनी है? तेईस परसेंट है। ये 2023 में फैले सोर्स जिसकी घातक दर 10 परसेंट थी और 2012 में सामने आए मर्स घातक दर जिसकी की 35 परसेंट थी, उससे बेहद कम है। ये वायरस जो है घातक होने के साथ साथ जानलेवा भी है, जिसमें कि अब तक कितने लोग इसका शिकार हो चुके हैं और उनकी मृत्यु हो चुके हैं ये लोग आप जानते ही हैं। तो कोरोना वायरस जो है ये उच्च संक्रामकता परंतु निम्न घातक है। कोरोना संक्रमण जो है इसका आतना इतना आतंक क्यों है? ये जो वायरस है कोरोना वायरस, ये चीन के वुहान शहर से शुरू हुआ और फिर इटली, japan, फ्रांस, अमेरिका और अब तो भारत में भी इसने अपना कितना कहर बरपाया हुआ है ये लोग आप जानते ही हैं। इसने इतना आतंक किस वजह से किया हुआ है तो जान लेते हैं। सिद्ध तथ्यों की कमी और अफवाहों के कारण समुदाय में खलबली है। वायरस के नवीन होने के कारण लोगों में पड़ने वाले प्रभाव के बारे में संपूर्ण जानकारी का भी अभाव है। ये बात बिल्कुल सच है कि ये वायरस जो है ये बिल्कुल न्यू इन्वेंटेड वायरस है, लेकिन इसके साथ साथ ही क्या है, अफवाहों के कारण और जो थोड़े इक्विपमेंट्स हैं उनकी कमी के कारण कम्युनिटी में एक खलबली इस तरीके से मची हुई है, इतना आतंक मचा हुआ है कि लोगों में जो इफ़ेक्ट पड़ रहा है उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि लोग इसके बारे में संपूर्ण तरीके से नहीं जानते हैं और अफवाहों के कारण ही ये जो वायरस है इससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उन्होंने अपना आतंक मचाया हुआ है। बात करें अगर हम हर प्रभावित व्यक्ति में मौत की संभावना, कि जो भी इस वायरस से इन्फेक्टेड पर्सन अगर होता है तो उसकी हर व्यक्ति की मौत ही होती है, तो इसका आंसर होगा नहीं। लगभग 80% रोगियों में केवल हल्के लक्षण होते हैं और वे दो सप्ताह में ठीक हो जाते हैं। स्टार्टिंग में क्या होता है कि जैसे ये वायरस अगर किसी को है, कोई व्यक्ति इससे इन्फेक्टेड है, उसमें कोरोना के लक्षण पाए जाते हैं और उसका जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आता है, तो 80% रोगियों में केवल हल्के लक्षण होते हैं, यानी कि बुखार, खांसी, जुकाम या गले में दर्द, इस तरीके की शिकायत होती है। लेकिन उनका जब ट्रीटमेंट किया जाता है तो टू विद इन टू वीक वो प्रॉपर ठीक हो जाते हैं। अधिकतर समय पर की गई चिकित्सीय देखभालों से ही लक्षणों का उपचार किया जा सकता है। सही समय पर सही उपचार और सही टेस्ट के द्वारा ही इसका जो है उपचार वो किया जा सकता है। बात करें अगर हम कुल पृष्ठ केस संख्या की तो 111, इसमें कुल मृत्यु कितनी हुई दो, ठीक हो गए रोगियों की संख्या तीन और उपचाररत रोगियों की संख्या अट्ठानवे। चलिए अब बात करते हैं ये जो वायरस है covid 19, इससे कौन और कितना बीमार हो रहा है। तो बुजुर्ग लोगों में covid 19 जो है इसका गंभीर संक्रमण होने की दुगनी संभावना होती है। बात करें अगर हम सीनियर सिटीज़न की, तो ये जो वायरस है उन लोगों को जल्दी इफेक्ट उनको करता है, क्योंकि उनको यानी कि बुजुर्ग लोग जो होते हैं उनको उनकी जो इम्यूनिटी पावर होती है वो धीरे धीरे एज के साथ साथ कम होने लगती है। तो उसी के वजह से ये जो वायरस है उनमें गंभीर संक्रमण फैला जाता है और बुजुर्ग लोगों में इस वायरस को होने की जो संभावना है वो दो गुनी जो है वो हो जाती है। प्राय कोरोना वायरस से संबंधित बीमारी जो है वो बच्चे एवं युवा वयस्कों में अत्यंत हल्की होती है। जो रिपोर्ट सामने आई थी और विशेषज्ञों का जो कहना था उनके अकॉर्डिंग ये जो बीमारी है वो बच्चों और यूथ में अत्यंत हल्की होती है। क्या बच्चों को भी कोरोना वायरस संक्रमण का खतरा है? covid 19 जो है ये बच्चों में बेहद मंद लक्षण एवं यदा यदा ही प्रकट होता है। यानी कि बात करें अगर हम बच्चों की, तो ये जो वायरस है ये बच्चों में इसके लक्षण रेयर ही केस होता है कि मिलते हैं। 18 वर्ष से कम उम्र में केवल 2% और इनमें से भी 3% से कम बच्चों में ही सीरियसली इस वायरस के जो लक्षण हैं वो पाए जाते हैं।
चलिए अब बात करते हैं ये जो वायरस है कोरोना वायरस, ये कैसे फैलता है। एक संक्रमित व्यक्ति एक स्वस्थ व्यक्ति को संक्रमण फैला सकता है। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति इस वायरस से इन्फेक्टेड है और उसी के साथ में वह व्यक्ति खड़ा है जो कि प्रॉपर हेल्थ है, प्रॉपर हेल्दी है, उसको इस वायरस से खतरा नहीं है, लेकिन जाने अनजाने वो जो हेल्दी पर्सन है अगर वो इन्फेक्टेड पर्सन के टच में आ जाएगा या फिर हेल्दी पर्सन किसी ऐसी वस्तु को टच कर लेगा जो कि पहले इन्फेक्टेड पर्सन ने टच की होगी, तो वह भी व्यक्ति जो होगा कोरोना वायरस से संक्रमित हो जाएगा। एक संक्रमित व्यक्ति में स्वस्थ व्यक्ति तक covid 19 संक्रमण आंख, नाक, मुंह के रास्ते से छींक और खांसी के द्वारा फैलता है। संक्रमित रोगी के निकट संपर्क से भी यह फैल सकता है और संक्रमित वस्तु या सतहों के संपर्क में भी covid 19 ये जो वायरस है ये फैलता जा रहा है। बात करें अगर हम कि क्या कोरोना वायरस खाद्य पदार्थों के माध्यम से भी फैलता है, तो इसका आंसर होगा नहीं। यहाँ पर मैं आपके साथ वो तथ्य डिस्कस कर रही हूँ जिसमें कि लोग जो हैं अफवाह बना रहे हैं कि ये खाने पीने की चीज़ों की वजह से, चूहे की वजह से, गिलहरी की वजह से, इन चीज़ों की वजह से फैल रहा है। तो उन्हीं अफवाह के तथ्यों को हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। कोरोना वायरस जो है वो खाद्य पदार्थों के माध्यम से नहीं फैलता है, ऐसे कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, क्योंकि खाने की वस्तुओं से आमतौर पर कोरोना संक्रमण नहीं फैलता। अगर कोई व्यक्ति खांस या छींक रहा हो तो क्या उसे कोरोना संक्रमण है? नोवेल कोरोना वायरस का संक्रमण केवल निम्न परिस्थितियों में हो सकता है यदि बुखार, खांसी, सांस की तकलीफ के साथ साथ निम्न में से कोई इतिहास हो। अगर कोई व्यक्ति नॉर्मली खांस रहा है या छींक रहा है तो क्या उसे कोरोना वायरस है? तो इसी के लिए क्या है कि कोरोना वायरस जो है वो प्रभावित क्षेत्रों में भ्रमण का इतिहास, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति है जैसे कि अभी ये जो वायरस है ये चीन के वुहान से शुरू हुआ था और भारत में ये क्यों फैला है? भारत में इसका सबसे बड़ा फैलने का रीज़न यही है कि फॉरेन से जो लोग हैं जो कि इन्फेक्टेड हो चुके थे और वो अपने देश वापस आए, फिर वो और लोगों से मिले, इसी तरीके से ये चैन जो है वो क्रिएट होती चली गई। तो ये इसका एक लक्षण है, इस तरीके से ये जो है वायरस ये फैल रहा है, या ऐसे किसी व्यक्ति के निकट संपर्क से और साथ ही साथ कोरोना वायरस के उपचार रोगों के लिए चिन्हित स्वास्थ्य केंद्र या प्रयोगशाला में जाने से, यानी कि एक तो पॉइंट यहाँ पर हो गया जो व्यक्ति फॉरेन से आए हैं और वो और लोगों से मिल रहे हैं, उनके संपर्क में जो और लोग आएंगे वो इससे इन्फेक्टेड हो जाएंगे। ऐसे ही सात से चौदह, चौदह से इक्कीस, इक्कीस से चौरासी, ये इस तरीके से अपनी चैन क्रिएट करता जाएगा। सेकंड है यहाँ पर ऐसे किसी व्यक्ति के निकट संपर्क से, अगर हम किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ जाएं जो कि इस वायरस से इन्फेक्टेड है तो हम भी उस वायरस से इन्फेक्टेड हो जाएंगे। और थर्ड है यहाँ पर कोरोना वायरस के उपचार रोगों के लिए चिन्हित स्वास्थ्य केंद्र प्रयोगशाला में या केंद्र में जाने से, कि जैसे कि कोई व्यक्ति है उसको हॉस्पिटल में रखा गया है जो कि इस वायरस से संक्रमित है, वहाँ पर अगर आप प्रयोगशाला में या केंद्र में अगर हम वहाँ पर जाएं और किसी ऐसी वस्तु को छू लें जिससे कि उस व्यक्ति का इलाज किया जा रहा था, तो हम भी कोरोना वायरस से संक्रमित हो जाएंगे।
बात करें अगर हम यदि नोवल कोरोना वायरस का किसी को संक्रमण हो तो वह क्या करे? अगर कोई व्यक्ति जो है वो इस वायरस से इन्फेक्टेड हो गया है तो उसको क्या करना चाहिए? covid 19 के लक्षण संपर्क दिनांक से चौदह से दो से चौदह दिनों में उत्पन्न होते हैं, यानी कि ये जो वायरस है इसका टाइम ड्यूरेशन कितना है? दो से चौदह दिन। ऐसे में बुखार, जुकाम, सर्दी, गले में खराश होने पर घबराना नहीं चाहिए। फर्स्ट है यहाँ पर दिन में दो तीन बार भाप लेना चाहिए ताकि श्वसन तंत्र का कंजम्पशन जो है वो कम होए। दिन में दो तीन बार आप क्या करें, स्टीम ले, यानी कि भाप ले, उससे क्या होगा, हमारी जो श्वास नली होगी वो खुल जाएगी और हम प्रॉपर वे में सांस ले सकेंगे। नेक्स्ट है, पर्याप्त पानी पीना चाहिए एवं आराम करना चाहिए। ये जो वायरस है ये हमारी नाक के साथ साथ गले को भी बहुत बुरी तरीके से इन्फेक्टेड करता है, जिसमें कि हमारा जो गले से रिलेटेड हमको प्रॉब्लम होने लगती है। तो उसके लिए क्या है कि जितना ज़्यादा हो सके गर्म पानी पिए और आराम करें। और नेक्स्ट है, बार बार साबुन पानी से हाथ धोने से संक्रमण के फैलाव को रोका जा सकता है। किसी व्यक्ति को अगर कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित है तो उसको बार बार यही सलाह दी जा रही है, या नॉर्मल भी अगर आप इस वायरस से बचना चाहते हैं तो जितनी बार हो सके आप अपने हाथों को अच्छी तरीके से साबुन से धो लें, क्योंकि हाथों में जो भी ये विषाणु या छोटे छोटे कीटाणु लगे रहते हैं तो उससे हम बच सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर निकटतम स्वास्थ्य केंद्र पर चिकित्सीय सलाह लेनी चाहिए। ये जो वायरस फैला हुआ है ये कितना घातक है ये तो अब तक आप लोग जान ही चुके होंगे। तो अगर आपको कोई भी ऐसे सिम्टम्स लगे जैसे कि बुखार, खांसी, जुकाम, तो उसके लिए कोई भी आप ऐसे घर पर दवा ना लें। आपका जो निकटतम हॉस्पिटल हो या डॉक्टर हो उनसे इस बारे में सलाह लें और डॉक्टर के परामर्श अनुरूप दवा लेनी चाहिए। खुद से कोई भी दवा लेना घातक भी सिद्ध हो सकता है। बात करें अगर हम नॉर्मली जो हमको कोल्ड होता है उसकी सामान्य जुकाम, फ्लू एवं कोरोना वायरस के बीच डिफरेंस की, तो इंक्यूबेशन अवधि यानी कि सामान्य जुकाम जो होता है उसकी अवधि होती है एक से तीन दिन, फ्लू की अवधि होती है एक से चार दिन और कोरोना वायरस की जो टाइम ड्यूरेशन है वो है दो से चौदह दिन। लक्षणों का दिखना, सामान्य जुकाम जो है वो धीरे धीरे बढ़ता है, फ्लू एकदम से और कोरोना वायरस भी धीरे धीरे बढ़ता है। लक्षणों की अवधि, ये सामान्य जुकाम है इसकी अवधि कितनी होती है? सात से बारह दिन, फ्लू तीन से सात दिन और कोरोना वायरस मंद प्रकरण दो सप्ताह, गंभीर प्रकरण तीन से छः सप्ताह। यानी कि अगर किसी को ये नॉर्मल वे में ही है तो उसकी टाइम ड्यूरेशन है टू वीक और अगर किसी को सीरियस स्टेज पर है तो उसके जो टाइम ड्यूरेशन है वो तीन से छः सप्ताह। इसके जो सामान्य लक्षण हैं, बुखार, जुकाम में कभी-कभी बुखार हो जाता है, फ्लू में आमतौर पर बुखार होता ही है और कोरोना वायरस में भी आमतौर पर बुखार जो है इसका लक्षण है। नाक बहना, सामान्य जुकाम में प्राय, फ्लू में कभी-कभी और कोरोना वायरस में यदा कदा।
बात करें अगर हम गले में खराश की, तो जुकाम में प्राय जब आपको जुकाम होता है तो गले में खराश ऑटोमेटिकली हो ही जाती है, फ्लू में कभी कभी और कोरोना वायरस में यदा कदा। खांसी जो है वो जुकाम में प्राय होती ही है, फ्लू में कभी कभी और कोरोना वायरस में खांसी जो है इसका एक मुख्य लक्षण है। शरीर में ऐंठन सामान्य जुकाम में यदा कदा, फ्लू में प्राय यानी कि फ्लू में जब होता है आपको शरीर में ऐंठन होती ही है और कोरोना वायरस में यदा कदा। बात करें अगर हम सांस लेने में कठिनाई की, तो सांस लेने में कठिनाई सामान्य जुकाम में यदा कदा, फ्लू में भी यदा कदा और कोरोना वायरस में प्राय। सांस लेने से रिलेटेड प्रॉब्लम तो कोरोना वायरस में इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि जो व्यक्ति इससे इन्फेक्टेड है उसको फेफड़े में भी इस, कुछ इस तरीके से फील होता है कि जैसे उसके फेफड़े में अंदर शीशे चुभ रहे हो, वो प्रॉपर वे में सांस नहीं ले पाता है। यहाँ पर है कि यदि किसी व्यक्ति को तेज़ बुखार, खांसी तथा सांस लेने में कठिनाई हो तो क्या उसे कोरोना वायरस के लिए जांच कराना चाहिए या केवल संतुष्टि के लिए वायरस की जांच ही करानी चाहिए? तो इसका आंसर होगा नहीं। कोरोना की जांच केवल संदिग्ध प्रकरण में चिकित्सा अनुशंसा के आधार पर ही की जाती है कि नॉर्मली अगर किसी इंसान को फीवर, कफ और ब्रीथिंग से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम हो रही है तो क्या उसे कोरोना वायरस के लिए अपनी जांच करानी चाहिए? तो नहीं, उसको ऐसे कोरोना वायरस के लिए उसको जांच नहीं करानी चाहिए। कोई व्यक्ति जो है उसमें अगर संदिग्ध परिस्थिति है और उसमें कोरोना वायरस के ऐसे लक्षण लग रहे हैं जैसे कि हमने अभी आपको बताया, तो उस स्थिति में चिकित्सा अनुशंसा के आधार पर ही ये जो जांच है वो कराई जा रही है। बात करें अगर हम कि क्या कोरोना वायरस की जो जांच है वो किसी भी प्रयोगशाला में संभव है, क्या इसके लिए घर पर सैंपल दिया जा सकता है? तो ये जो है ये वायरस की अत्यधिक संक्रामकता को दृष्टिगत रखते हुए केवल चिन्हित विशेषज्ञ प्रयोगशाला में ही इसकी जांच की जा रही है। फिलहाल केवल बायोसेफ्टी लेवल फोर प्रयोगशाला में ही covid 19 के सैंपल परीक्षण किए जा सकते हैं। ये जो टेस्ट है कोरोना वायरस की जांच के लिए, ये टेस्ट जो है, ये सैंपल जो है वो किस तरीके से लिया जा रहा है, तो बात करते हैं उसी की कि कोरोना वायरस की जांच के लिए कैसे लिया जा रहा है सैंपल। ये जो वायरस है कोरोना वायरस, ये देश और दुनिया भर में कितना इसका प्रकोप चल रहा है, इसी के चलते कई देश के कई शहरों को लॉकडाउन भी कर दिया गया है। इसके साथ साथ सरकार ने लोगों को होम क्वारंटाइन की सलाह भी दी है। भारत में जो कोरोना वायरस है इसके बढ़ते कहर की वजह से इसका जो टेस्ट है और फैसिलिटी जो है उसके लिए लोगों में अभी भी शंका बनी हुई है कि ये जो टेस्ट है वो किस तरीके से किया जाता है, तो उसी के बारे में चलिए देख लेते हैं। ये जो टेस्ट होता है covid 19 से रिलेटेड जो ये टेस्ट होता है इसमें खून या यूरिन से नहीं होता है covid 19 test. Corona virus जो टेस्ट है इसके लिए आपको यूरिन या फिर ब्लड सैंपल देने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि अभी भी कुछ लोगों को ऐसा लग रहा है कि कोरोना वायरस से टेस्ट के लिए आपको यूरिन या फिर ब्लड सैंपल देने की ज़रूरत होती है, जबकि ये पूरी तरीके से गलत है। इसका टेस्ट इन सबसे अलग है, थोड़ा आक्रामक है और असुविधाजनक भी है, लेकिन जल्दी और आसानी से होने वाला है। इसके अलावा सबसे ज़रूरी बात यह है कि जब भी आप टेस्ट के लिए जाएं तो उससे पहले आपको अपने लक्षण कि हमें जो बुखार वुखार हो रहा है उसके पूर्ण तरीके से जांच कर लेनी चाहिए। बात करें अगर हम ये टेस्ट तो ये किस तरीके से किया जाता है, यहाँ पर लिखा है नाक से किया जाता है स्वैब्स इकट्ठा। covid 19 टेस्ट संक्रमित व्यक्ति की नाक से स्वैब्स इकट्ठा किया जाता है। इसमें क्या होता है कि covid 19 टेस्ट से इन्फेक्टेड जो व्यक्ति है उसकी नाक से स्वैब्स इकट्ठा किया जाता है, जिससे व्यक्ति के गले से लेकर नाक के माध्यम से एक लंबी क्यू टिप जो है वो डाली जाती है। और टेस्ट के दौरान आपको बस अपने आप को शांत रखना होता है, क्योंकि covid 19 टेस्ट में 10 से 15 सेकंड ही लगते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट का समय, इससे अधिक समय नहीं लगता। इसके बाद जो कलेक्ट किया हुआ सैंपल है उसको एक कंटेनर में रखा जाता है और प्रयोगशाला में टेस्ट के लिए भेज दिया जाता है। बात करें हम ये जो टेस्ट किया जाता है इस टेस्ट के परिणाम तक इंतज़ार करना होगा। तो एक बार टेस्ट हो जाने के बाद आपको अपने यात्रा इतिहास के आधार पर मौके पर भर्ती होने के लिए कहा जा सकता है यदि आपका टेस्ट पॉजिटिव होता है तो, अन्यथा नहीं घबराएं। ये जो टेस्ट होता है एक बार टेस्ट हो जाने के बाद आप अगर फॉरेन से ट्रैवल करके आए हैं और अगर आपका जो टेस्ट किया गया वो पॉजिटिव निकला है तो उसके लिए बाद फिर आपको आइसोलेशन में रखा जाता है, लेकिन उसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं होती, आपका प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जाता है। और यदि आप चाहते हैं तो एक बेडशीट, पानी या घर का बना भोजन भी साथ में ले सकते हैं। निश्चिंत रहें, सरकार इन जगहों की स्वच्छता को बरकरार रखने की पूरी कोशिश कर रही है और कई लोगों को इसके लिए वाउचर भी मिल रहा है। साथ ही साथ आपसे एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि आइसोलेशन जो है उसे होने पर डरे नहीं। हालांकि टेस्ट के रिजल्ट को आने में एक या दो दिन लग सकते हैं, तब तक आपको पेशेंस की ज़रूरत होती है। अगर आपको आइसोलेशन में रखा जाता है तो डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आपके पास आपका मोबाइल फ़ोन होगा और आप अपने दोस्तों या परिवार के टच में रहेंगे। बात करें अगर हम कि इस वायरस से इन्फेक्टेड जो पर्सन है उसका उपचार संभव है, तो क्या कोरोना वायरस संक्रमण का उपचार संभव है? हाँ, लक्षण आधारित उपचार अत्यंत प्रभावी है। सबसे पहले सिम्टम्स ये देखने पड़ेंगे कि जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसमें सिम्टम्स क्या हैं, किस तरीके से हैं, उसी के आधार पर उसका उपचार किया जाएगा। फिलहाल नोवल कोरोना वायरस का कोई विशिष्ट उपचार अथवा वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। इसके लिए वैक्सीन जो है उसकी जो खोज की जा रही है वो स्पेशलिस्ट के द्वारा की जा रही है। उसी के लिए सुनने में ये भी आया था कि इबोला वायरस जो फैला था उसमें जो वैक्सीन यूज़ की गई थी शायद वो इस वायरस को ख़त्म करने में कारगर सिद्ध हो सके। इसके लिए अभी प्रशिक्षण जो है वो किया जा रहा है, लेकिन अभी ऐसी कोई खबर नहीं आई है कि कोरोना वायरस से रिलेटेड वैक्सीन जो है वो उपलब्ध हो चुकी है या नहीं।
जैसे कि हमने आपको बताया था कि कोरोना वायरस से रिलेटेड काफ़ी अफवाहें भी फैल रही हैं, तो एक अफवाह ये भी फैली थी कि जो लहसुन के सेवन से कोरोना संक्रमण जो है इसकी रोकथाम की जा सकती है, लेकिन ये जो तथ्य है ये बिल्कुल पूर्ण रूप से गलत है। ऐसे कोई भी वैज्ञानिक साक्ष्य उपलब्ध नहीं है जिससे कि लहसुन की कोरोना लहसुन जो है वो कोरोना वायरस संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करेगा या नहीं करेगा। ऐसा कोई भी तथ्य सामने नहीं आया है कि आप यदि लहसुन का सेवन करेंगे तो कोरोना वायरस संक्रमण से आप सुरक्षित रह सकते हैं। बात करें अगर हम क्या गर्म मौसम में covid 19 का आउटब्रेक समाप्त हो सकता है, तो मैदानी विशेषज्ञों की अगर हम बात करें तो उनके अकॉर्डिंग तेज गर्मी पड़ने पर covid 19 का जो फैलाव है वो कम हो सकता है। स्पेशलिस्ट के द्वारा ये कहा गया है कि ये जो वायरस है ये गर्मी में कटता है, तो इसी के कारण आपको बार बार सलाह ये भी दी जा रही है कि आपको अगर गले में ऐसी कोई प्रॉब्लम या सिम्टम्स लगते हैं तो आप गर्म पानी जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके पिएँ। ये जो वायरस है, जैसे कि ये वायरस हम आपको बता चुके हैं, ये किसी व्यक्ति के संपर्क में आने पर या वस्तु पर संपर्क में आने पर फैल रहा है। तो बात यहाँ पे यही की जा रही है कि कोरोना वायरस जो है वो वस्तु, सतहों या पर कब तक जीवित रह सकता है। तो छेदयुक्त सतह जो होती है जैसे कि कागज़, लकड़ी, पुष्ठा, स्पंज, कपड़े आदि पर ये जो वायरस है ये आठ से दस घंटे तक जीवित रह सकता है और गैर छेदयुक्त सतह जैसे कि कांच, प्लास्टिक, मेटल और वार्निश वाली लकड़ियों पर इससे कुछ अधिक समय तक कोरोना वायरस जो है ये जीवित रह सकता है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कोरोना वायरस से सुरक्षा के लिए ये कहा जा रहा है कि आप प्रॉपर अपने हाथों को समय समय पर धोते रहें और बाहर जाएं तो मास्क अवश्य पहनें, स्पेशली जो व्यक्ति इन्फेक्टेड हैं या जिनको नॉर्मली भी कोल्ड कफ की शिकायत है तो वो भी मास्क पहने। तो यहाँ पर वही बात है कि कोरोना वायरस से सुरक्षा के लिए कैसे मास्क पहनना चाहिए। सामान्य सर्दी या खांसी के लक्षण होने पर आम जनता द्वारा साबुन पानी से बार बार हाथ धोना चाहिए और संक्रमण की रोकथाम हेतु कपड़े का मास्क उपयोग करना चाहिए। नॉर्मली अगर किसी व्यक्ति को खांसी, जुकाम इसके लक्षण जो है वो दिख रहे हैं तो उस व्यक्ति को प्रॉपर दिन में कम से कम पाँच बार अपने हाथों को अच्छी तरीके से साबुन से धोना चाहिए और मास्क का उपयोग भी करना चाहिए। तीन परत युक्त वाला डिस्पोजल सर्जिकल मास्क जो है वो वायरस से सुरक्षा के लिए पर्याप्त है। इसका उपयोग जो है वो स्वास्थ्य कर्मियों एवं पैरामेडिकल कर्मियों द्वारा किया जाना उचित है। और नेक्स्ट है यहाँ पर एन नाइन्टी फाइव और नाइन्टी नाइन मास्क की आवश्यकता केवल संक्रमित रोगियों से संपर्क में आने वाले मेडिकल स्वास्थ्य कर्मियों एवं पैरामेडिकल कर्मियों द्वारा किया जाना चाहिए। प्रश्न उठाया है यहाँ पर कि क्या कोरोना वायरस से संक्रमित जो है उसके संक्रमण से पालतू अथवा अन्य जानवरों को ये वायरस जो है फैल सकता है। तो अभी तक की ऐसी जो बात हुई है उसमें अभी तक पालतू या अन्य जानवरों में कोरोना से बीमारी का कोई प्रतिवेदन नहीं है। अभी तक कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं आई है जिससे कि ये साबित हो कि ये जो वायरस है वो जानवरों में, जैसे कि कुत्ते बिल्ली में भी फैल रहा है। फिर भी जानवरों से संपर्क के पहले और बाद में हाथ धोना उचित है, क्योंकि ये जानना कठिन होगा कि पालतू जानवरों के बालों में संक्रमण मौजूद है या नहीं। बात करें अगर हम व्यक्तियों की तो उसमें ये जो वायरस फैल रहा है उसके संक्रमण का पता लगाना थोड़ा आसान है, लेकिन अगर ये वायरस जानवरों में भी फैल गया तो उसका पता लगाना काफ़ी कठिन होगा। इसी के लिए आप अगर जानवरों के संपर्क में आते हैं तो उससे पहले और बाद में हाथ अवश्य रूप से धो लें। कोरोना वायरस के लिए प्रमुख चिंता का विषय क्या है? covid 19 जो है ये वायरस आसानी से एवं निरंतर रूप से फैलता जा रहा है। ये जो वायरस है इसने शुरुआत की थी अपने चीन में वुहान शहर से, और उसके बाद फिर ये इटली, अमेरिका, japan, फ्रांस में किस तरीके से हाहाकार मचा हुआ मचा चुका है और भारत में भी इसका प्रकोप जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। तो बिल्कुल इस ये जो वायरस है ये चिंता का विषय केवल भारत के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए बना हुआ है। समुदाय में फैलाव अभी जो है वो China, Korea, Iran, Italy, Hong Kong, South Korea आदि में देखा गया है। ये जो वायरस है ये China, Korea, Iran, Italy, Hong Kong, South Korea और अब तो भारत में भी किस तरीके से ये फैलता जा रहा है, आप लोग न्यूज़ के माध्यम से ये सब कुछ आपको पता चल ही रहा होगा। कोरोना बचाव से बचाव के तीन महत्वपूर्ण सूत्र। फर्स्ट है खुद की सुरक्षा, आपके प्रियजनों की सुरक्षा और आपके समुदाय की सुरक्षा। सबसे पहले आप अपनी खुद की सुरक्षा करें, खुद के हाथों को अच्छी तरीके से धोते रहें, सैनिटाइज करते रहें। उसके बाद आपसे रिलेटेड, आपसे कनेक्टेड जो लोग हैं जो कि आपके आसपास रहते हैं उनको इस जानकारी के बारे में अवगत कराएं और आपके समुदाय की रक्षा। जब आप खुद की और अपने फैमिली मेम्बर की प्रॉपर वे में सेफ्टी कर पाएंगे तो आप अपने कम्युनिटी की भी प्रॉपर वे में सेफ्टी कर पाएंगे। खुद की सुरक्षा आप किस तरीके से कर सकते हैं? साबुन पानी से बार बार नियमित रूप से अपने हाथ धोते रहें। जब साबुन पानी उपलब्ध नहीं हो तो अल्कोहल युक्त सैनिटाइज़र का उपयोग करें। अगर आप कहीं बाहर हैं, वहाँ पर आपको साबुन पानी नहीं उपलब्ध है तो आप अपने हाथों को अल्कोहल से कनेक्टेड जो सैनिटाइज़र है उसका आप यूज़ करें। अपने आँख, नाक व मुंह को छूने से बचें। नॉर्मली सभी इंसान की आदत होती है कि आप अपने आँख, नाक और मुंह को छूते रहते हैं, तो जितना ज़्यादा हो सके उनको छूने से बचें। खांसते और छींकते व्यक्ति से न्यूनतम एक मीटर की दूरी बनाए रखें। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको को कफ और स्नीज़ की प्रॉब्लम हो रही है तो जितना ज़्यादा हो सके आप उससे दूर रहें। खास तौर पर एक मीटर की दूरी अवश्य बनाकर रखें। हाथ से संपर्क के स्थान पर नमस्ते अथवा आदाब कर अभिवादन करें। नॉर्मली जब हम किसी से मिलते हैं तो हैंडशेक करते हैं, तो उसके स्थान पर आप अपनी कल्चर यानी कि इंडियन कल्चर जो है उसका यूज़ करें, नमस्ते या फिर आदाब करके आप उनसे अभिवादन करें।
बात करें अगर हम आपके प्रियजनों की सुरक्षा, तो आप वो किस तरीके से कर सकते हैं। अपने हाथ पर खांसते या छींकने से बचें, रुमाल या टिश्यू का उपयोग करें या बाजू को मोड़कर उसके अंदरूनी सतह से मुंह को ढकें। जब अगर हमें कोई ऐसा है कि हमें छींक आ रही है तो अगर आपके पास हैंकी है, टिश्यू है तो आप उसका यूज़ करें। अगर आपके पास हैंकी या टिश्यू नहीं है तो आप अपने डायरेक्ट हथेलियों का यूज़ ना करें, आप अपनी बाजू का यूज़ करें, कोहनी के द्वारा आप छींकें कि अगर उसके जो बैक्टीरिया होंगे तो वो आपकी कपड़े पर लगेंगे, ना कि आपके हाथों पर, क्योंकि हम हाथों से ही अपनी आँख या नाक को टच करते हैं। फिर वो कपड़े आप बाद में वॉश भी कर सकते हैं। अनावश्यक भ्रमण न करें और भीड़ भाड़ से बचें। जितना ज़्यादा हो सके घर पर ही रहें, भीड़ भाड़ से बचें, क्योंकि भीड़ भाड़ में हमें नहीं पता होता कि कौन व्यक्ति इससे संक्रमित है और कौन व्यक्ति नहीं है। यदि आप बीमार हैं या किसी बीमार की देखभाल कर रहे हो तो मास्क का उपयोग अवश्य रूप से करें। आपके समुदाय की रक्षा, आपके समुदाय की रक्षा आप किस प्रकार से कर सकते हैं। यदि कोई बीमार है तो चिकित्सीय उपचार का परामर्श दें। अगर आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि बीमार है तो उसको तुरंत डॉक्टर के पास जाने की सलाह दें। यदि किसी को बुखार, खांसी अथवा सांस की कठिनाई हो रही हो तो घर के भीतर रहने की सलाह दें। स्वास्थ्य कर्मियों से संपर्क की उसको समझाएं और उनकी सलाह मानने को कहें। बिना सोचे कोई भी मैसेज फॉरवर्ड न करें, विशेषज्ञों की राय मानें, क्योंकि अफवाह जो होती है, कुछ तो ये वायरस इतना घातक है ही, अपना आतंक इसने मचाया हुआ है। साथ ही साथ जो इस तरीके की अफवाह फैलती है उसकी वजह से भी लोगों में ये जो भयावह की स्थिति होती है वो और ज़्यादा क्रिएट हो जाती है, पैनिक हो जाते हैं लोग। तो कृपया करके इस प्रकार के मैसेज को फॉरवर्ड ना करें। तो फ्रेंड्स, यही थी हमारी आज की वीडियो जिसमें कि हमने ये जाना कि ये जो वायरस है वो किस तरीके से दिसंबर से फैल रहा है चीन के वुहान शहर से। उसके बाद फिर जो वो डॉक्टर थे उनकी मृत्यु भी हो गई, जिसमें कि अभी तक ये नहीं डिसाइड किया गया है कि उनकी मृत्यु किस प्रकार से हुई है, वायरस की वजह से हुई है या उनको सज़ा किस तौर पे मिली है। साथ ही साथ आप इस वायरस से किस तरीके से बच सकते हैं, आप अपने आसपास का एटमॉस्फेयर क्लीन करके रखें। ये जो टेस्ट है कोरोना से रिलेटेड जो टेस्ट किया जा रहा है वो किस प्रकार से किया जा रहा है, ये सभी हमने आप आपके साथ वीडियो में डिस्कस कर लिया है। मैं सिर्फ आपसे एक ही चीज़ कहना चाहूँगी कि अब तो हमारे जो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं उन्होंने भी 21 दिन के लिए पूरे देश को लॉकडाउन कर दिया है। तो जिस प्रकार से केंद्र सरकार, राज्य सरकार आपको निर्देश दे रही है, उनके निर्देशों का पालन करें, क्योंकि ये जो निर्देश दिए जा रहे हैं ये आप ही के भलाई के लिए दिए, दिए जा रहे हैं, जिसमें कि कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जब तक जनता साथ नहीं होगी ये जो वायरस है इसकी चैन टूट नहीं सकती। आपके स्वास्थ्य के लिए, आपको लाभ देने के लिए ही हमारे जो डॉक्टर्स हैं, सफाई कर्मचारी हैं, पुलिस वाले हैं, मीडिया जो हैं वो अपना कितना एफर्ट कर रहे हैं ये आप लोग देख ही सकते हैं। तो कृपया करके उनका साथ दें, घर पर ही रहें जब तक लॉकडाउन है।
कोशिश ये कीजिए कि ये जो वायरस है ये अभी भारत में सेकेंड स्टेज पर है। अगर आप लोग का सहयोग रहा तो यह यहीं पर रुक जाएगा, लेकिन अगर इसी तरीके से लापरवाही बरती लापरवाही बढ़ती जाएगी तो ये वायरस कब थर्ड स्टेज में पहुंच जाएगा किसी को पता नहीं चलेगा। और थर्ड स्टेज में जाने पर इटली और चीन में क्या हाल हुआ था ये आप सभी लोग जानते हैं, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो जितना ज़्यादा हो सके घर पर रहें, अपने हाथों को अच्छी तरीके से धोते रहें, सैनिटाइज़र का यूज़ करते रहें, मास्क का यूज़ करते रहें, खांसते या छींकते समय विशेष तौर पर ध्यान रखते रहें। KV CLASSES की ओर से मैं साक्षी शर्मा आप सभी को इतना ही कहना चाहूँगी, घर पर रहें, स्वस्थ रहें, रोड पर ना निकलें। Thank you so much.